ctet का फर्स्ट पेपर बाल विकास व शिक्षा शास्त्र का। पहला क्वेश्चन, विविध पृष्ठभूमियों के अधिगमकर्ताओं को संबोधित करने हेतु एक अध्यापक को विविध विन्यासों के उदाहरण लेने चाहिए। चौथा सही होगा। समस्या समाधान क्षमताओं को किस प्रकार सुसाध्य किया जा सकता है? लगातार अभ्यास और कार्यान्वयन पर जोर दे करके। तीसरा सही होगा। अधिगम कठिनाइयों से जूझते छात्रों की जरूरतों को संबोधित करने के लिए एक अध्यापक को क्या नहीं करना चाहिए? तो इसका दूसरा सही होगा, शिक्षा शास्त्र और आकलन की जटिल संरचनाओं का प्रयोग। सर्जनात्मकता की पहचान का प्रमुख लक्षण क्या है? तो अपसारी चिंतन। चौथा सही होगा। निम्नलिखित में, निम्न में से अध्यापक अधिगम का सबसे प्रभावशाली माध्यम कौन सा है? संकल्पनाओं के बीच संबंध खोजना। एक अध्यापिका को दिए गए किसी कार्यकलाप में छात्रों की विभिन्न त्रुटियों का विश्लेषण करना चाहिए, क्योंकि त्रुटियों की समक्ष अध्यापन अधिगम प्रक्रिया के लिए अर्थपूर्ण है। चौथा सही होगा। सातवां, अधिगम की प्रेरणा को किस प्रकार कायम रखा जा सकता है? चौथा, प्रवीणता अभिमुखी लक्षणों पर जोर देकर। शर्मिंदगी। चौथा सही होगा, शर्मिंदगी का संज्ञान संज्ञान पर नकारात्मक प्रभाव पड़ता है। नौवां, अधिगम अधिगम का संरचनात्मक विचार यह सुझाव देता है कि ज्ञान की संरचना में बच्चे सक्रिय भूमिका निभाते हैं। दसवां, अधिगम के लिए निम्न में से कौन सी धारणा उपयुक्त है? योग्यता सुधार्य। निम्न में से कौन सी परिपाटी विद्यार्थियों में संकलनात्मक समझ में बढ़ोतरी करने की, करने में सहायक है? अन्वेषण और संवाद। बच्चों को सीखने में कठिनाई होती है जब सूचना अलग अलग टुकड़ों में प्रस्तुत की जाए। अधिगम की सर्वोत्तम अवस्था कौन सी है? तो कोई संतुलित उत्तेजना, कोई भय नहीं। चौदह, बच्चों के विकास की व्यक्तिगत विभिन्नताओं को किस पर प्रतिरोपित किया जा सकता है? आनुवंशिकता एवं पर्यावरण की पारस्परिकता पर पारस्परिकता पर। एक कार्य के दौरान सायना स्वयं से बात कर रही है कि वह कार्य पर किस प्रकार प्रगति कर सकती है। लेव वाइगोत्स्की के भाषा और चिंतन सोच के बारे में दिए गए विचारों के अनुसार इस तरह का व्यक्तिगत वाक्य क्या दर्शाता है? स्वनियमन।
सोलह देखिए, मूल्यांकन पद्धतियों का लक्ष्य होना होना चाहिए। विद्यार्थियों की जरूरतों जरूरतों एवं आवश्यकताओं की पहचान करना। फ़र्स्ट सही होगा। देखते हैं, सत्रह, एक गतिविधि के दौरान छात्रों को स्वयं, छात्रों को संघर्ष करते देख एक अध्यापिका बच्चों को संकेत और इशारे जैसे क्यों, क्या, क्यों, कैसे प्रदान करने का फैसला लेती है। वे वाइगोत्स्की के सिद्धांत के अनुसार अध्यापिका की योजना अधिगम के लिए पार आधारभूत संरचना का काम करेगी। एक खेल क्रिया के दौरान चोट लगने पर रोहन रोने लगा। यह देखकर उसके पिता ने कहा, लड़कियों की तरह व्यवहार ना करो, लड़के रोते नहीं हैं। पिता का यह कथन लैंगिक रूढ़िवादिताओं को वादिताओं को दर्शाता है। एक प्रगतिशील कक्षा में ज्ञान की संरचना के लिए प्रचुर मौके प्रदान करने चाहिए। बीस। लॉरेंस कोहलबर्ग के सिद्धांत के अनुसार किसी कार्य को इसीलिए करना क्योंकि दूसरे इसे स्वीकृति देते हैं, नैतिक विकास के प्रथापूर्व चरण को दर्शाता है। ये तीसरा सही होगा इसका। बच्चों के समाजीकरण के संदर्भ में निम्न में से कौन सा कथन सही है? विद्यालय समाजीकरण का एक द्वितीय कारक है और परिवार समाजीकरण का एक प्राथमिक कारक है। बाईस, बहुबुद्धि का सिद्धांत ज़ोर देता है बुद्धिमत्ता की भिन्नता दर्शाए में। जीन पियाजे के संज्ञानात्मक विकास के सिद्धांत में पूर्व संक्रियात्मक अवस्था में विकास का गुण, मुख्य गुण क्या होता है? संरक्षण और पदार्थों को क्रमबद्ध करने की क्षमता। दूसरा सही है। विकास के संदर्भ में निम्न में से कौन सा कथन सही है? विकास बहुआयामी होता है। लेव वाइगोत्स्की का सामाजिक सांस्कृतिक परिप्रेक्ष्य अधिगम प्रक्रिया में सांस्कृतिक उपकरणों के महत्व पर ज़ोर देता है। तीसरा सही है। जीन पियाजे अपने संज्ञानात्मक विकास के सिद्धांत में संज्ञानात्मक संरचनाओं को स्कीमा मनोबद्ध के रूप में वर्णित करते हैं। दूसरा सही है। एक समावेशी कक्षा में डैश पर ज़ोर देना चाहिए। हर बच्चे के सामर्थ्य को अधिकतम करने के लिए अवसर प्रदान करने अवसर प्रदान करने। दूसरा सही होगा। अट्ठाईस, दिव्यांगजन अधिनियम अधिकार अधिनियम 2016 के अनुसार निम्न में से किस शब्दावली का प्रयोग उपयुक्त है? छात्र जिसे शारीरिक दिव्यांगता है।
उनतीस, जन्म से किशोरावस्था तक बच्चों में विकास किस क्रम में होता है? तो सांवेदिक, मूर्त, अमूर्त। एक प्रगतिशील कक्षा में व्यक्तिगत विभिन्नताओं को किस प्रकार देखा जा, जाना चाहिए? अध्यापक अधिगम प्रक्रिया की परियोजनाओं के लिए महत्वपूर्ण है। ये हमारे तीस क्वेश्चन हुए।